Namaskar Dosto, मेरा नाम है मनोज कुमार। दोस्तों, आज इस वीडियो के साथ हम एक नया कोर्स शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है computer graphics. दोस्तों, इस ट्यूटोरियल सीरीज में हम बेसिक और एडवांस टॉपिक दोनों ही कवर करेंगे और ये course BCA, MCA, BTech computer science students के लिए, या आप अगर कोई computer graphics से रिलेटेड भी अगर आप कोई कोर्स कर रहे हैं तो भी ये ट्यूटोरियल सीरीज आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। ये इस ट्यूटोरियल सीरीज की पहली वीडियो है, तो बिना देरी किए शुरू करते हैं आज का topic, introduction to computer graphics. दोस्तों, graphics वो पिक्चर या विजुअल प्रेजेंटेशन है जो किसी सरफेस पर ड्रॉ करते हैं, जैसे दीवार, कैनवास, कंप्यूटर स्क्रीन या पेपर पे आप ड्राइंग करते हैं, उसे graphics कहते हैं। इसके एग्जाम्पल से जैसे आप फोटोग्राफ्स है या आप ड्राइंग कर रहे हैं किसी पेपर पर, या आप कंप्यूटर पर डायग्राम या ग्राफ्स बना रहे हैं, तो ये सब क्या कहलाता है, ग्राफिक कहलाता है। कि आप किसी सरफेस पे कोई भी पिक्चर आप ड्रॉ कर रहे हैं, that is graphics. और आपने सुना ही होगा दोस्तों, एक पिक्चर थाउजेंड वर्ड्स के बराबर होती है। इसका रीज़न ये है कि हम पिक्चर को देखकर बहुत जल्दी सीखते हैं। अब समझते हैं कि computer graphics क्या है। जब आप कंप्यूटर की हेल्प से पिक्चर क्रिएट करते हैं तो इसे computer graphics कहते हैं, या आप इसे ऐसे समझ सकते हैं कि कंप्यूटर का यूज करके जो आप पिक्चर्स ड्रॉ करने की जो कला है, जो आर्ट है या जो टेक्निक है, उसे ही computer graphics कहते हैं। दोस्तों, computer graphics में कंप्यूटर की हेल्प से हम डेटा या इंफॉर्मेशन को ट्रांसफॉर्म करते हैं in the form of picture या विजुअल फॉर्म, और इसको किसी भी डिस्प्ले डिवाइस पर हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये है computer graphics. आइए समझते हैं अब computer graphics की applications के बारे में, वो कौन-कौन से फील्ड हैं जहां computer graphics का यूज होता है। तो number one, education and training. Education में इसका बहुत यूज है। आपने देखा है कि आजकल बच्चों की जो पढ़ाई है वो स्मार्ट बोर्ड के थ्रू होने लगी है। फ्लाइट सिमुलेटर, दोस्तों एयरप्लेन्स के जो पायलट होते हैं उनकी ट्रेनिंग रियल एयरक्राफ्ट में नहीं बल्कि ग्राउंड पर ही की जाती है, फ्लाइट सिमुलेटर में होती है। ठीक है, इसके बेनिफिट क्या है कि एक तो फ्यूल सेव हो जाता है, सेफ्टी पायलट्स की, और वो उनको एक ऐसा एनवायरनमेंट मिलता है जहाँ पे वो ईजिली जो उनकी ट्रेनिंग है वो कंप्लीट हो जाती है। कंप्यूटर जनरेटेड मैप्स, जिसका गूगल मैप एक बेस्ट एग्जांपल है। आर्किटेक्ट, आप घर के नक्शे बनाते हैं या कोई भी आप डिज़ाइन बना सकते हैं। प्रेजेंटेशन graphics, जो भी आप ऑफिस वगैरह में रिपोर्ट्स तैयार करते हैं तो वो आप यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। एंटरटेनमेंट में computer graphics का यूज़ होता है और डेस्कटॉप पब्लिशिंग में यूज़ होता है, और इसके अलावा बहुत से ऐसे फील्ड हैं जहाँ पर computer graphics का यूज़ होता है।
Computer graphics के वो कौन-कौन से software हैं, वो कौन से पैकेज हैं जिनको यूज करके हम कंप्यूटर पर graphics क्रिएट कर सकते हैं। तो जैसे Corel Draw, Adobe Photoshop, AutoCAD, three D Studio और इसके अलावा बहुत से ऐसे software हैं, ऐसे पैकेज हैं जो कि जिनकी हेल्प से हम कंप्यूटर पर graphics क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी और टॉपिक आपको क्लियर हुआ तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उनको भी इस ट्यूटोरियल सीरीज से कुछ सीखने का मौका मिले और बने रहिए चैनल के साथ। Thank you so much for watching this video.